नमस्कार, जय माता दी। मैं हूं आपकी अपनी लाइफ डिजाइनर Acharaya Jeetu Singh. Sheetala Ashtami, इसे बसौड़ा अष्टमी भी कहते हैं। शीतला अष्टमी पर अगर आप उपाय करते हैं, माँ शीतला माता की आप आराधना करते हैं और ख़ास करके बासा अन्न खाते हैं उस दिन, तो यकीन मानिए आपके शरीर के सारे कष्ट दूर हो जाते हैं, आपकी मानसिक बीमारियां भी दूर हो जाती हैं, आपके स्किन डिजीजेज आपके दूर हो जाते हैं। इस समय बासा भोजन आपके लिए एक रामबाण का काम कर सकता है, आपकी एक ऐसी औषधि का काम कर सकता है जिसके आगे कई औषधियां फेल हो जाती हैं। यकीन मानिए आप इस दिन खास करके बासा भोजन जरूर कीजिएगा। होली के आठवें दिन आती है शीतला अष्टमी, यानी चार अप्रैल को ये शीतला अष्टमी है, इसका व्रत है। तो आपने तिथि का पहले ध्यान रखना कि किस तारीख से तिथि जो है वो शुरू हो रही है और कितने बजे से शुरू हो रही है, तो किस समय मनाना है, चार को मनानी है आपको या पांच को मनानी है। चलिए मैं आपके ये भ्रम दूर करने वाली हूँ। चार अप्रैल को सुबह चार बजकर के बारह मिनट पर तिथि शुरू हो रही है और ये तिथि पांच अप्रैल को सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग दो बजकर के उनसठ मिनट यानी टू फिफ्टी नाइन पे समाप्त हो जाएगी। फोर्थ को ये फोर ट्वेल्व ए एम से स्टार्ट होगी और फिफ्थ को टू फिफ्टी नाइन पे समाप्त हो जाएगी। यानी जब पांच तारीख का सूर्य उदय होगा तो उस समय तो अष्टमी तिथि नहीं रहेगी। तो इसका मतलब हुआ जो अष्टमी तिथि है वो आपको मिल रही है चार तारीख को। तो आपको जो पूजा करनी है, जो बासा भोजन करना है, उस दिन करना है जिस दिन आपको तिथि मिल रही है, यानी फोर्थ अप्रैल को। तो फोर्थ अप्रैल को ही आपने ये पूजा और विधि विधान करना है। उस दिन कहा जाता है कि घर में अन्न नहीं पकाना चाहिए। तो अन्न नहीं पकाना चाहिए, बाहर का भी नहीं खाना चाहिए कि बाहर से ऑर्डर कर दिया हमने, घर में तो गैस नहीं जलाई, हमने तो बाहर से खाया है। आपको बासा अन्न खाना है। जो अन्न आपने रात का बना हुआ है वो ही अन्न ही उस दिन खाना होता है। उसी अन्न से पूजा होती है, वही अन्न ही माँ शीतला माता को चढ़ता है। तो आपको वही अन्न चढ़ाना है, वही अन्न आपको दिन भर सेवन करना है। मुहूर्त करते हैं, पूजा का मुहूर्त बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि हमें किस समय पूजा करनी चाहिए माँ शीतला माता की, किस समय हमें वो अन्न चढ़ाना चाहिए और किस समय हमें अन्न खाना भी चाहिए। ये समय जो शुरू हो रहा है आपका, ये समय सुबह छः बजकर के आठ मिनट, ये चार तारीख की बात कर रहे हैं हम, छः बजकर के आठ मिनट से जो समय शुरू होगा ये शाम को छः बजकर के चालीस मिनट तक का है, यानी पूरा दिन है आपके पास।
और पूजा आप सुबह सुबह ही कर लीजिए। ये नहीं कि आप पूरा दिन मिल गया तो माता रानी को भी आप पूरा दिन में दिन में कभी भी जब आपकी अपनी सहूलियत है तो उस समय आप माता रानी को मनाने चले जाएं, नहीं नहीं, आप सुबह सुबह ही पूजा कीजिए। सुबह सुबह जल्दी उठिए, नहा धोकर पवित्र कपड़े पहनिए, स्वच्छ वस्त्र धारण कीजिए और वो अन्न लेकर के माता रानी को भोग ज़रूर लगाइए और जा कर के आप पूजा ज़रूर कीजिए। अब आती है बात कि इस व्रत को करने से किस तरीके की बीमारियां दूर होती हैं। चेचक की बीमारी, कुछ लोगों को माता निकल जाती है, आप जानते हैं छोटे-छोटे दाने पूरी बॉडी के ऊपर होते हैं, वो उस समस्या से समाधान निकलता है। खसरा, बीमारियां, डिजीजेज, आपके जितने बहुत सारे इन्फेक्शंस जो स्किन डिजीजेज होते हैं ये दूर होते हैं, क्योंकि ये समय ऐसा होता है जहाँ कहा जाता है प्रकृति भी इंडिकेशन दे रही है कि स्वच्छता और सफाई की तरफ खास ध्यान रखिएगा, क्योंकि पुराने पत्ते जब झड़ जाते हैं और नई पोंगलें आना शुरू हो जाती हैं तो उस समय प्रकृति यही संकेत दे रही है कि घर के कष्ट खत्म हो रहे हैं, आपके आपके जीवन के कष्ट कष्ट जो हैं वो खत्म हो रहे हैं और आपके जीवन में नई उमंगें और नई तरंगें आने वाली हैं। तो स्वच्छता का खास ध्यान रखा जाता है, सफाई का खास ध्यान रखा जाता है, बासी भोजन किया जाता है, माता शीतला को बासी भोजन ही चढ़ाया जाता है और वो जो चढ़ाया हुआ भोजन होता है उसका प्रसाद आपको पूरे परिवार में ज़रूर बांटना चाहिए। बहुत सारी चीज़ें आप बना सकते हैं, वो आपके अपने घर के रिचुअल्स के हिसाब से भी बना सकते हैं। तो आप जो बनाना चाहते हैं बनाइए, लेकिन हो एक दिन पहले, एक दिन पहले ही आपने बनाया हो, उस दिन आपने नहीं बनाना है। माँ शीतला माता से आपने आराधना करनी है कि अगर जाने अनजाने में आपकी किसी तरीके से भूल हुई है, कष्ट हुए हैं या तकलीफ़ें हैं हमारी ज़िंदगी में, कोई भी तकलीफ़ पुरानी चली आ रही है या फिर जिस तकलीफ़ का आपको समाधान नहीं मिल रहा है, जिस बीमारी का खास करके डिजीजेस का हम बात कर रहे हैं, अगर आपको किसी भी तरीके का समाधान नहीं मिल रहा है तो आप माता शीतला से ये आग्रह कीजिए, माता शीतला को प्रणाम करते हुए अपनी ये मनोकामना रखिए और आने वाली शीतला अष्टमी का व्रत आप ज़रूर रखेंगे। इस कामना के साथ आपने प्रणाम करना है और माँ का आशीर्वाद लेना है। यकीन मानिए, अगर किसी भी बहुत बड़ी आप स्किन डिजीज से ग्रसित हैं, पीड़ित हैं, तो आपके जीवन से वो कष्ट जो हैं वो दूर हो जाते हैं। रात को आटा गूंथ लीजिएगा और सुबह उस आटे का एक दीपक बनाइए।
और उस दीपक को देसी घी से ही प्रज्वलित कीजिएगा और माँ शीतला माता के आगे समर्पित ज़रूर कीजिएगा उस दीपक को। इसी से आपके जीवन का अंधेरा जो है वो मिटेगा और आपके जीवन में खुशियों की रोशनी आएगी। शीतला माता के इस व्रत का पूरा पूरा लाभ आप उठाइए। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिएगा। इस वीडियो को आप बहुत सारे लोगों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये एक ऐसा समय होता है जैसे बड़ी-बड़ी बीमारियों के सॉल्यूशन जो होते हैं आपको यहाँ मिल सकते हैं। लेकिन बात छोटी सी है कि हाँ, मात्र करना क्या है, हमने रात का बना हुआ भोजन ही तो खाना है, लेकिन वो भोजन रात का बना हुआ आपके जीवन में एक औषधि का काम करेगा। इस वीडियो को उन लोगों तक स्पेशली ज़रूर पहुंचाइए जो लोग कहीं ना कहीं स्किन की डिजीजेज से परेशान है, कई बीमारियों के सॉल्यूशन ढूंढने के लिए इधर भाग रहे हैं उधर भाग रहे हैं, कोई ट्रीटमेंट नहीं है जो उन्होंने छोड़ा हो, लेकिन उनको कहीं भी सॉल्यूशन, कहीं भी हल नहीं मिल पाता है। तो आप उन्हें बोलिएगा कि इस तरीके की विधि अगर वो कर सकते हैं, इनफैक्ट ये वीडियो उनको शेयर कीजिएगा कि ये वीडियो करने के बाद, लेकिन हाँ, आने वाली शीतला अष्टमी का व्रत आप ज़रूर रखेंगे, ये कामना करते हुए ही अपनी मनोकामना रखनी है और यकीन मानिए आपके जीवन से कष्ट दूर होंगे, ये डिजीजेज आपके जीवन से दूर होगा। तो आपने देखा ये वीडियो का आपको बहुत फ़ायदा मिल सकता है। बहुत सारे लोगों तक इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिएगा। इस वीडियो को बहुत सारे लोगों तक ज़रूर पहुंचाइएगा। और अगर आप लोगों ने चैनल के सब्सक्राइब तो किया है लेकिन नोटिफिकेशन ऑन नहीं किया है, इसीलिए आप तक वीडियो हो सकता नहीं पहुंच रही हूं, तो आप नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कीजिएगा और ऑल में कन्वर्ट कीजिए। वहाँ ऑल लिखा हुआ आता है, उसे ज़रूर क्लिक कर दीजिए, चाहे जो भी वीडियो मैं डालूँ वो वीडियो सीधे आप तक पहुँच जाइए। अगर आप लोगों ने मेरे साथ कंसल्टेंसी लेनी है, अगर आप चाहते हैं कि पर्सनली आपकी कुंडली देखी जाए, तो जो नंबर्स दिए हैं उन नंबर्स पर आप बुकिंग करवा सकते हैं, अपने अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। अपनी बुकिंग कराते हुए आप अपनी कंसल्टेंसी, जो पर्सनली कंसल्टेंसी है, निजी विश्लेषण जो है वो आप ले सकते हैं और अपनी कंसल्टेंसी के माध्यम से आप अपने बारे में, अपनी कुंडली के बारे में जान सकते हैं। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, पॉजिटिव रहिए। पॉजिटिव रहते हैं तो हर समस्या से हम दूर रहते हैं। जल्दी हाजिर होंगे एक अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।